हेलो दोस्तों, मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market में। अब आज की वीडियो जो है वो बहुत खास होने वाली है, क्योंकि आज हम बात करेंगे कि technical analysis की शुरुआत हुई कहां से। पर technical analysis की शुरुआत जानने से पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि ये कोई केस स्टडी नहीं है कि डाउ ऐसा है, डाउ वैसा है और उसने ये किया था, उसने इस तरीके से पैसा कमाया, ये चीज़ सौ साल पुरानी है। हम इन सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करेंगे। इस वाले चैनल पे सीधी बात होती है कि आपका पैसा कैसे बन सकता है कम रिस्क पर विदाउट लॉस, मतलब कि हमें नुकसान कम से कम हो और प्रॉफिट की संभावना सबसे ज़्यादा हो, उस वाले पर्सपेक्टिव से मैं वीडियो बनाता हूं और आप लोगों के लिए लेकर के आता हूं। तो उसी के हिसाब से ही मैं dow theory बताने वाला हूं कि dow theory क्या होती है, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग, उसके दो तीन पॉइंट, और उसके बाद सीधा हम dow theory को कैसे प्रैक्टिकली अप्लाई करके पैसा कमा सकते हैं, अपन सीधा ये बात करेंगे। कोई यहाँ पर फालतू बकवास नहीं होगी, सीधी बात होगी कि कैसे पैसा बन सकता है। टेक्निकल्स को समझना है तो डाउ आना जरूरी है, रिवर्सल को समझना है तो डाउ आना जरूरी है, इसलिए अपन dow theory की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो भी बात होगी वो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग बेस्ड होगी और आपको ये समझना है कि कैसे हम उसको अप्लाई करके पैसा जनरेट कर पाएंगे। तो अपन चलते हैं सीधा dow theory समझने। तो dow theory का पहला पॉइंट हमें यह कहता है कि कैसे मार्केट हर चीज डिस्काउंट कर लेता है, मतलब मार्केट डिस्काउंट्स एवरीथिंग। भाई कुछ भी होने वाला है मार्केट में वो डिस्काउंटेड रहता है। किन सिनेरियो में? आपके लिए और मेरे लिए वो न्यूज़ नहीं हो सकती है, पर मार्केट को कहीं ना कहीं उस चीज़ के पहले से अंदाजा लग जाता है कि हाँ यहाँ पर कुछ बड़ा होने वाला है। Almost all of a sudden हुआ तो शायद तक मार्केट उस हिसाब से सडन रिएक्ट करे, अदरवाइज मार्केट हर चीज़ को पहले से काउंटर करके चलता है कि हाँ भैया चुनाव के रिजल्ट आने वाले हैं और उसे लग रहा है कि ऑलरेडी विनिंग पार्टी ही जीतने वाली है, तो वो पहले से मार्केट डिस्काउंट करके ऑटोमेटिकली इतना मोमेंटम कर चुका होता है कि ज़्यादा मोमेंटम की जगह ना बचे। यही ठीक इसका विपरीत, जैसे कि मार्केट में एक्सपेक्टेशन है कि रेपो रेट जो है वो घटने वाले हैं, तो मार्केट क्या होगा, पहले से ही डिस्काउंट कर चुका होगा और अल्टीमेटली तेजी बना चुका होगा कि हाँ यहाँ से अब रेट्स जो है वो इंटरेस्ट रेट नीचे जाने वाले हैं। तो इस हिसाब से मार्केट अपने आप को डिस्काउंट करता है। तो जो अभी अपन ने डिस्कस करा, जो मैंने आपको बताया, वही पहला पॉइंट है क्या कि मार्केट जो है वो हर चीज डिस्काउंट करके चलता है। अब डिस्काउंट में क्या क्या डिस्काउंट करता है, कैसे डिस्काउंट करता है, ये हम सब चार्ट्स पर देखते हैं। चार्ट पर इसका जो है पूरा सिनेरियो निकल करके आता है। जब आप technical analysis को और डिटेल में डेप्थ से जानोगे, कैंडलस्टिक पैटर्न को जानोगे, चार्ट के पैटर्न को जानोगे, तो आप इस डिस्काउंट वाली चीज को समझ पाओगे। जैसे कि आज की वीडियो में ही हमने डिस्कस किया था बुलिश किकर सिग्नल। तो वो किकर सिग्नल क्यों बन रहा है? क्योंकि मार्केट ने एक ऐसी चीज आइडेंटिफाई करी है जो कुछ समय में होने वाली है, जिसमें कि कंपनी अच्छा करने वाली है या फिर कोई इंडेक्स से उसका परफॉर्मेंस अच्छा होने वाला है, तो वो बुलिश किकर सिग्नल यानी कि बायर्स पहले से उसमें एग्रेसिव पोजीशन बना के प्री ओपन में उस चीज को बड़ा उठा देते हैं। इस हिसाब से जो है मार्केट अपने आप को पूरी तरीके से डिस्काउंट कर लेता है। कोई सी भी चीज मार्केट में एकदम से ऑल ऑफ अ सडन नहीं होती है, 90% ऑफ the time market को पता होता है कि आगे क्या होने वाला है। ये हो गया पहला पॉइंट। तो ये एक अपन ने बहुत ही बेसिक सी बात करी है। अब अपन चलते हैं सीधा अगले पॉइंट पर कि मार्केट में कुछ फेजेस होती है। मार्केट अपने एक टर्मिनोलॉजी लेके चलता है क्या कि मार्केट में बहुत तेजी चल रही है। जैसे अभी अपन फॉर एग्जांपल अपन स्पेसिफिक dow theory को इंडियन मार्केट के हिसाब से समझते हैं, तो मार्केट में अभी जो ट्रेंड चल रहा है और काफी समय से चलता आ रहा है, शायद तक 10 साल 15 साल से ज्यादा हो चुका है। मार्केट में क्या चल रही है? तेजी। 7000, 8000, 6000 की निफ्टी पहुंच गई है कितनी? 22,000। तो ये जो फेज चल रहा है ये चल रहा है प्राइमरी फेज। क्या है? प्राइमरी फेज है तेजी का। तो इसी के साथ ही अपन अपने अगले पॉइंट पर आते हैं, क्या कि मार्केट में जो है स्पेसिफिक फेजेस होती है। अब क्या फेजेस होती हैं? पहली फेज जो होती है वो होती है प्राइमरी फेज, जिसकी मैंने आपसे अभी हाल बात करी है कि निफ्टी अभी हाल जो सिनेरियो में चल रही है वो हमारा प्राइमरी फेज है। क्या? लॉन्ग टर्म अपसाइड फेज चल रहा है। दूसरा क्या है कि उसी के अंदर में छोटे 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 करेक्शंस आते हैं, प्राइमरी फेज के अंदर में छोटे छोटे करेक्शंस आते हैं, उसी को कहते हैं सेकेंडरी फेज। यही जो है सेकेंडरी फेज होता है। अब जो छोटे छोटे करेक्शंस आते हैं उसे हम सेकेंडरी फेज में इंक्लूड करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपने देखा हो कि मार्केट ने 2015 के आसपास एक स्पेसिफिक फॉल लिया था, फिर आप कोविड का क्रैश तो भूल नहीं सकते, तो जो कोविड के क्रैश आए थे वो थे सेकेंडरी ट्रेंड, कि लॉन्ग टर्म्स में बड़े बड़े करेक्शंस आते हैं उसे सेकेंडरी ट्रेंड कहते हैं। और इसके बाद जो तीसरी फेज होती है कि वो होती है माइनर। अब माइनर क्या रहती है कि माइनर जो है वो बहुत ही छोटा सा करेक्शन होता है, मतलब कि प्राइमरी फेज, सेकेंडरी फेज और सेकेंडरी फेज के अंदर में भी जो छोटे छोटे करेक्शंस होते हैं उनको हम माइनर फेज बोलते हैं। अब अपने को किससे मतलब है? हमको ना प्राइमरी से मतलब है, ना सेकेंडरी से, ना माइनर से। क्यों? हम जो ट्रेडिंग कर रहे हैं हम सीधा Dow theory को अप्लाई करेंगे directly, higher low higher high formation और lower low lower high formation, बस हमें इसका इस्तेमाल करना है। पर अपन एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए समझ रहे हैं, क्योंकि प्राइमरी मार्केट का ट्रेंड देख करके जो तेजी करेगा मतलब वो क्या है भैया, वो एक्सपर्ट है, वो इन्वेस्टर है। जो सेकेंडरी मार्केट को ट्रेड कर रहा है भैया वो सिर्फ शॉर्ट ट्रेड कर पाएगा अपने इंडियन मार्केट के सिनेरियो में। तो इस हिसाब से जो है हम वर्किंग नहीं करते हैं, हम वर्किंग बहुत प्रैक्टिकली और बहुत पास टाइम की करते हैं कि कल क्या होगा आज क्या होगा, उस वाले सिनेरियो के लिए हम Dow theory का सबसे लास्ट वाला प्रिंसिपल इस्तेमाल करेंगे, जो कि आपके सामने थोड़ी देर में आ जाएगा। तो आप बस अभी हाल समझते चलो। तो अभी हाल हमारा तीन फेज कंप्लीट हो गया कि तीन फेज क्या क्या है, बस अपन ने बात खत्म कर दी यहाँ पर। अगला आ जाता है मार्केट में एक्यूमुलेशन, मार्कअप और डिस्ट्रीब्यूशन। अब ये जो है ये अपने काम का है। आपको क्या करना पड़ेगा, एक्यूमुलेशन फेज को समझना पड़ेगा, मार्कअप को समझना पड़ेगा और डिस्ट्रीब्यूशन को समझना पड़ेगा। ये जो है Dow theory का मेन प्रिंसिपल है, इसके बिना चीज नहीं चलती है। फॉर एग्जाम्पल आपने एक स्टॉक का मैं नाम ले रहा हूं एसबीआई कार्ड, जाकर के चार्ट देखना आप इसका, आपको एक चीज बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाएगी कि जो अभी हाल उसका सिनेरियो चल रहा है, ऐसा अगर आप उसको लॉन्गर टाइम फ्रेम पे देखोगे तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा इस वक्त। और ये जो बन रहा है, जो इस एरिया में अभी हाल हो रहा है, इसी को ही हम एक्यूमुलेशन कहते हैं। कि इतना टाइम क्यों लग रहा है, ये स्टॉक्स को इतना टाइम क्यों लग रहा है ऊपर चलने में। जो बोलते हैं कि भाई एसबीआई कार्ड पैसा नहीं दे रहा है, एसबीआई कार्ड को टाइम बहुत हो गया है, या ये एचडीएफसी बैंक का सिनेरियो ले लो कि एचडीएफसी बैंक बहुत टाइम ले रहा है, तो वो इसमें से कोई एक फेज में होगा तभी वो इतना टाइम टेक कर रहा है। तो आपको वो आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे वो अपन थोड़ी देर में समझेंगे, पर अभी हाल के लिए एसबीआई कार्ड जो है वो किसमें, एक्यूमुलेशन में। अब एक्यूमुलेशन के डिफरेंट डिफरेंट फेज होते हैं, जिसमें से अगर आपने एक नाम सुना हो तो उसे कहते हैं वाइकॉफ, कि वाइकॉफ का भी एक एक्यूमुलेशन फेज होता है कि फर्स्ट जो है हमें एक फॉल मिलेगा, उस फॉल के बाद एक सडन रिकवरी मिलेगी, उसी फॉल की सडन ऑटोमेटिक रैली मिलेगी। और उसके बाद क्या होगा कि प्राइस अपने आप को मैनेज करते हुए एक फॉल्स सेल ऑफ बना के और मोमेंटम करेगी। यहाँ पर क्या होगा, ऐसा लगेगा कि मार्केट और नीचे जाने वाला है, एक पैनिक क्रिएट होगा। उस पैनिक को जो है बड़े बड़े इन्वेस्टर्स, बड़े बड़े hedge funds, mutual funds buy करते हैं और अपन क्या करते हैं, वहीं पर घबरा के एग्जिट करते हैं। तो हमें वो नहीं करना है। इसी को जो है हम क्या बोलते हैं, एक्यूमुलेशन। उसके बाद ये जो आगे फेज चलेगा जिसमें कि क्या होता है, प्राइस आगे का स्ट्रक्चर बनाती है। किस हिसाब से, अब मैं इस मोमेंटम की बात कर रहा हूं, क्या करती है अब आगे प्राइस क्या करती है, प्राइस एक मोमेंटम ले रही होती है, फिर पॉज लेती है, फिर एक डिप बना के फिर मोमेंटम करती है, फिर पॉज लेती है, फिर मोमेंटम करती है, फिर पॉज लेती है, फिर मोमेंटम करती है। तो ये जो सिनेरियो यहाँ पर बनता है इसे को ही हम मार्क अप फेज बोलते हैं कि ये जो पॉज ले ले करके मोमेंटम करेगा इसे री एक्यूमुलेशन भी बोला जाता है। और ये जो बीच के मोमेंट होते हैं इन्हें हम मार्क अप फेज बोलते हैं। इसके बाद जो तीसरा पॉइंट आ जाता है वो आ जाता है डिस्ट्रीब्यूशन का, कि जब प्राइस ऐसा मूव कर करके ऊपर पहुंचती है तो ऊपर में भी वो क्या करती है, एक सडन फॉल लेकर के फिर से रिट्रेस करती है, ऐसा दिखाती है कि और ऊपर चलने वाली है और जाती नहीं है। और यहाँ से क्या होता है, एक बड़ा फॉल मिलता है और इसी को हम क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन। इसी को ही हम डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। तो इस हिसाब से जो है वर्किंग चलती है मार्केट में। अब आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप थोड़ा सा लंबा सोचते हैं तो हमें यहाँ तो कभी बाय नहीं करना है। कैसे पता चलेगा कि ये फेज ये वाला नहीं है? भाई ट्रेड करके। ऐसा बिल्कुल भी किसी ने नहीं बोला कि यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन नहीं बन सकता, यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन नहीं बन सकता, वो कहीं पर भी बन सकता है। आपके दिमाग में क्या होना चाहिए पता है, स्टॉप लॉस, कि मैं यहाँ पर एंट्री ले रहा हूँ ब्रेकआउट पर, मैं यहाँ पर भी एंट्री ले रहा हूँ ब्रेकआउट पर, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर भी मेरा स्टॉप लॉस है, यहाँ पर भी मेरा स्टॉप लॉस है, यहाँ पर भी मेरा स्टॉप लॉस है और यहाँ पर भी मेरा स्टॉप लॉस है। अगर मैं तीन बार ट्रेड करके सही हो रहा हूँ तो एक बार मुझे स्टॉप लॉस देने में कोई खराबी नहीं है। बस मुझे ये पता होना चाहिए, मेरे माइंड को ऐसा सेट रखना है कि मुझे यहाँ से निकलना है। एग्जाम्पल जानना चाहेंगे आप, आप जाकर के चार्ट पर अभी हाल किसको चेक करिए पता है, एटीजीएल को, आपको ये वाली फेस मिल जाएगी। तो इस वाले फेज में मार्केट निकल चुका है और आपको ये वाली फेज चेक करनी है, आप जाके चेक करो एनएमडीसी, आपको ये वाली फेज मिल जाएगी। और आपको जाके चेक करना है, आप जाके चेक करो गवर्नमेंट स्टॉक्स जो अभी हाल बहुत तेजी से मोमेंटम करे, कोल इंडिया। तो ये जो है अपन बात कर रहे हैं ना, यहाँ पर थोड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट है डाउ का। ऐसे ही डाउ आज तक कभी किसी ने बताया नहीं होगा आप लोगों को कि डाउ कैसे देखा जाता है। अब ये तो बात हो गई। अब डिस्ट्रीब्यूशन का फेस चेक करना है। डिस्ट्रीब्यूशन जो है आपको अभी इंडियन इक्विटी स्टॉक्स में कम मिलेगा। जो स्टॉक्स में बैड न्यूज आने की संभावना है, जो स्टॉक्स का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं चल रहा है, उसी में ही आपको डिस्ट्रीब्यूशन मिलेगा। अदरवाइज अभी किसी भी स्टॉक्स में डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, क्योंकि मार्केट में जो बुलिश मोमेंटम कैरी फॉरवर्ड चल रहा है वो बहुत ही हाई पेस पर है, इसलिए आपको डिस्ट्रीब्यूशन की जगह पर क्या मिलेगा, मार्कअप मिलेगा। एक पॉइंट आएगा जब आपको डिस्ट्रीब्यूशन मिलेगा, उसकी अपन आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। तो अभी के लिए अपन कहां पहुंच चुके हैं, तीसरा पॉइंट भी हमने खत्म कर दिया, एक्यूमुलेशन, डिस्ट्रीब्यूशन और मार्कअप फेस होती है। अब अपन चलते हैं सीधा अगला पॉइंट पर, क्या कि index must confirm each other. ये एक रेगुलर पॉइंट है जो कि डाउ ने बनाया था, पर अपन इसको अपने इंडियन मार्केट से कनेक्ट करते हैं। भाई मिड कैप निफ्टी ऊपर जाना चाहिए, स्मॉल कैप ऊपर जाना चाहिए, लार्ज कैप ऊपर जाना चाहिए, निफ्टी ऊपर जाना चाहिए, सेंसेक्स ऊपर जाना चाहिए, बैंक निफ्टी ऊपर जाना चाहिए। जब सब एक साथ ऊपर जाएगा, एक इंडेक्स दूसरे इंडेक्स के विपरीत नहीं है, आपको बड़े मोमेंटम मिलेंगे।
अगर निफ्टी का ट्रेंड टू द अपसाइड है और बैंक निफ्टी का trend to the down side है, उस वाले सिनेरियो में अपन बात करेंगे कि भैया यहाँ पर मार्केट के पास कंफर्मेशन नहीं है, मार्केट को नहीं पता है कि उसे कहाँ जाना है, मार्केट साइडवेज है, कंसोलिडेशन में फंस गया है। पर मार्केट को अगर लंबे मोमेंटम करने तो सबके ट्रेंड जो है वो एक तरफ चलने चाहिए, इंडेक्स एक तरफ चलने चाहिए। अपन आ जाते हैं सीधा अगला पॉइंट पर। तो volume must confirm the trend, इसका मतलब ये है कि अपने को क्या ध्यान रखना है कि जब अपन बात कर रहे थे कि ये जो फेज आया, फिर डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, फिर फेज आया, फिर मार्कअप बना, फिर फेज आया, फिर मार्कअप बना और फिर मोमेंटम हुआ, ठीक है। तो ये जो मार्कअप के फेजेस आ रहे हैं यहाँ पर इस वाले सिनेरियो में हमें वॉल्यूम कम होते दिखना चाहिए और ब्रेकआउट के टाइम पर हमारे पास हाई वॉल्यूम के साथ में मोमेंटम चलते चले जाना चाहिए। जब जब रैली होगी यहाँ पर इस वाले फेज में हमें हाई मोमेंटम मिलना चाहिए, हाई वॉल्यूम मिलना चाहिए। इस वाले फेज में हमें फिर से क्या मिलना चाहिए, वॉल्यूम हाई मिलना चाहिए। इस वाले सिनेरियो से हम जाके बोलते हैं कि हाँ यहाँ पर Dow theory प्रैक्टिकली वर्क कर रही है। एग्जाम्पल मैं आपको दे चुका हूँ, एनएमडीसी चेक कर लो, कोल इंडिया चेक कर लो, आपको ऐसे सिनेरियो मिलेंगे जहां पर प्राइस स्ट्रक्चर ब्रेक कर करके चल रही है। और जो भी स्टॉक्स बड़े मोमेंटम करते हैं वो Dow theory के प्रिंसिपल पर ही चलते हैं। अगर आपको स्टॉक्स में एक्सुबरेंटली हाई मोमेंटम मिल रहा है, क्या कि प्राइस रुकने को तैयार ही नहीं हो रही है, हाई पर हाई बनाई जा रही है, हाई पर हाई बनाई जा रही है, मतलब वो एकदम ट्रू Dow theory के प्रिंसिपल को फॉलो कर रही है। अब अपन आते हैं अगले पॉइंट पर, क्या कि Dow theory असली में काम कैसे करती है और मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे कब एग्जिट करना है। अगर मैं इंट्राडे पर काम करूं तो क्या मैं Dow theory से प्रॉफिटेबल हो सकता हूं, क्या इतनी सिंपल स्ट्रेटेजी से प्रॉफिट कमाया जा सकता है? तो अब अपन उसकी बात करेंगे। तो देखो प्रॉफिट कमाना तो आसान नहीं, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि इन स्टॉक्स में मैं एटीजीएल अगर बार बार बोल रहा हूं तो कुछ बात होगी, कुछ सिनेरियो नीचे से ऐसा बना होगा जिसको पकड़ा जा सकता होगा, जिससे आपको ये पता चल रहा होगा कि हाँ यहाँ पर मार्कअप की फेस बन रही है और ऐसे ऐसे मोमेंटम के साथ ब्रेकआउट हो रहा है। तो इन वाले सिनेरियो से बिल्कुल आप स्टॉक्स में पोजीशन बना करके ट्रेड कर सकते हो और स्टॉक्स को कैसे लंबा होल्ड करना है इसके ऊपर मैंने और भी आने वाले समय में बेहतरीन वीडियोस बनाऊंगा। साथ साथ मैं इस टॉपिक पर भी वीडियो बनाऊंगा कि कौन से स्टॉक लेना सही होते हैं, जो अपने हाई से 30% 40% गिर जाते हैं वो, या फिर जो स्टॉक्स बिल्कुल कंटिन्यूस मोमेंटम कर रहे होते हैं। डिपेंड करता है हमारा सिनेरियो क्या है। अगर हम ऊपर में बाय करके फंसने को रेडी हैं या फिर हम नीचे में बाय करके आराम से अपने प्राइस के आसपास बैठने को रेडी हैं। आपको ये बस ये आइडेंटिफिकेशन करना है, उसके बाद आप अपने आप ही डिसाइड कर पाओगे कि आपको कौन सा स्टॉक लेना है। अब अपन चलते हैं सीधा अगले पॉइंट पर कि मार्केट में हमें ट्रेड करना है तो Dow theory कैसे वर्क करेगी, यानी कि trade in the direction of trend. अब ट्रेंड कैसे ढूंढेंगे, Dow theory की मेन वर्किंग अब आ चुकी है। यहां पर आपको क्या ध्यान रखना है, दो चीज ध्यान रखनी है। पहली चीज higher high higher low formation, जो सबसे इंपॉर्टेंट है ट्रेडिंग के लिए, अपन उस पर आ गए। थोड़ी सी अपन ने इस वाले वीडियो में साइकोलॉजी के पर्सपेक्टिव से भी बात करी है कि एक माइंडसेट क्या होना चाहिए ट्रेडर का।
एक ट्रेडर किस नजरिए से सोचेगा, अपने माइंड को कैसे क्रिस्प करेगा कि वो ट्रेड में ना उलझे, एसएल को बराबर काटे और प्रॉफिट को बराबर होल्ड करता चले, अपन ने उसकी भी बात करी है। तो अब अपन आ गए यहाँ पर higher high higher low formation होना चाहिए और जब तक ट्रेंड चेंज ना हो जाए तब तक हम आराम से ट्रेड को होल्ड कर सकते हैं। अब अपन एक बार समझ लेते हैं मार्केट के स्ट्रक्चर को। क्या मार्केट का स्ट्रक्चर है, ध्यान से देखिएगा। इसी हिसाब से मार्केट ऊपर जाता है। अभी अपन ने चर्चा करी, बस अब ये जो मैंने छोटे छोटे फेस बना दिए हैं, ये कौन से फेस हैं? ये मार्कअप के फेस हो सकते हैं। यहाँ पर कुछ स्पेशल, कुछ ना कुछ स्पेशल पैटर्न बन रहा होगा, तो वो आप जब जूम इन करेंगे, इसी में अंदर जूम इन जूम इन करते जाएंगे तो डिफरेंट डिफरेंट ट्रेंड्स निकल के आएंगे। इस चार्ट को बहुत ही छोटे टाइम फ्रेम पे लिया गया। सपोज आप मान के चलिए कि ये चार्ट चल रहा है पंद्रह मिनट का, कोई सा भी स्टॉक आप पसंद कर सकते हैं, अपनी पसंद का स्टॉक जो, जो, जो सोचना चाहें आप वो स्टॉक सोच सकते हैं। यहाँ पर क्या हुआ, एक हायर हाई बना, फिर क्या हुआ, एक हायर लो बना। भाई इससे तो ऊपर है, जहां से प्राइस आई थी वहां से तो ऊपर है ना। फिर क्या हुआ, एक हायर हाई और बना, फिर क्या हुआ, एक हायर लो बना। किससे? इस वाले से ये वाला हाई ऊंचा है तो इससे हायर लो हो गया। मतलब ट्रेड जो है वो ट्रेड के फॉर्मेशन में चल रहा है। अब आप इसको चार्ट पे जाके एनालिसिस करोगे तो एनएमडीसी का जो नीचे में ब्रेकआउट हुआ है 115-120 रुपए के आसपास तक तो एनएमडीसी होल्ड था। जैसे ही एक बार एनएमडीसी 120 रुपए के ऊपर निकल करके वापस से नीचे में 80 रुपए तक आया था, उसके बाद जो वापस से घूम के चला था वहां पर उसने पहली बार हायर लो बनाया था। आप जाके एनएमडीसी का चार्ट चेक करना, वहां पर आपको ये वाले सिनेरियो मिल जाएंगे क्या कि कैसे प्राइस हायर हाई स्ट्रक्चर बनाता है, और उसे हायर हाई बनाने के लिए 3-4 साल भी लग जाते हैं। 2017-18 में नीचे आया हुआ एनएमडीसी 2022-23 में चल रहा है, पर कैसे चल रहा है, सीधा 100% का गेन। तो वो इसी थ्योरी के कारण है, dow theory के कारण ही आपको वो वाले मोमेंटम मिल रहे हैं। और उसके बाद तो मार्कअप मोमेंटम, मार्कअप मोमेंटम, इस हिसाब से स्टॉक मूव करते चले जा रहा है। और ये एक्सट्रीम तेजी के, मैंने क्या कहा, एग्जॉर्बेंट तेजी हो चुकी है, बिल्कुल एक्सेस तेजी हो चुकी है, उस वाले सिनेरियो में हम बात कर रहे हैं कि उसके बाद भी ट्रेड कंटिन्यूस किए जा सकते हैं। तो वो किससे किए जा सकते हैं, सिर्फ higher high higher low formation देख के किए जा सकते हैं। तो आपको ट्रेंड में बने रहना है। dow theory हमें यह बताती है कि एक बार हम ट्रेड में सही जगह पर घुस गए, हो सकता है हमारी एंट्री यहाँ हुई हो, हो सकता है हमारी एंट्री यहाँ हुई हो। एक बार अगर हम ट्रेड में घुस गए हैं तो ट्रेड को हमें कंटिन्यूस राइड करना है जब तक कि ट्रेंड में प्रॉपर रिवर्सल ना आ जाए। अब रिवर्सल कैसे आएगा, रिवर्सल किस फॉर्मेट में आएगा कि यहाँ पर अब प्राइस क्या करेगी, नीचे आकर के होल्ड करेगी। अब आपको दिखाई दे रहा होगा एक चीज दिख गई होगी, क्या, यहाँ पर जो है हायर हाई लगना बंद हो गया। ये हायर हाई था पर ये हायर लो नहीं बन पाया, ये क्या बन गया, लोअर हाई बन गया। भाई इससे छोटा है ना, हायर हाई से ये वाला हाई छोटा लग गया। यहां पर क्या हुआ, इक्वल लो लग गया।
दोनों में। और यहां पर क्या हुआ, लोअर लो लग गया, किसके मुकाबले, इसके मुकाबले भी और इसके मुकाबले भी। ये तो हायर लो था, ये हायर लो था। अब ये क्या हुआ, यहाँ पर इसके मुकाबले लोअर लो लग गया। और इस वाले सिनेरियो में हमें समझ जाना चाहिए कि ये जो लॉन्ग लास्टिंग ट्रेंड था ये खत्म हो चुका है और अब हमारी एग्जिट प्लान होनी चाहिए। तो इस हिसाब से dow theory वर्क करती है। अब आप बोलोगे कि पाँच मिनट में ऐसा कहाँ बनता है, तो मैंने ऐसा कब बोला कि हमें पाँच मिनट में इसके हिसाब से ट्रेड करना है। हमें तो लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म मतलब एक घंटा चार घंटा डेली देख करके अपने व्यू को स्ट्रांग बनाना है। और फिर पाँच मिनट का जो खिचड़ी चार्ट होता है उस खिचड़ी चार्ट में से आपको ये वाला मोमेंटम निकालना है कि अब तेजी होने वाली है। तो ये जो चार्ट अभी तक चला, आपको इसे लॉन्गर टर्म में देखना है कि हो सकता है ये जो फेस हो वो ये वाला फेस हो, कौन सा वाला, ये वाला। तो आपको बस इस वाले फेस से बचना है, इस मोमेंटम में आपकी पोजीशन बनाओ। आपने मेरी दूसरी वीडियोस देखी हो तो मैंने क्रेडिट स्प्रेड, डेबिट स्प्रेड और डिफरेंट डिफरेंट दुनिया भर की ऑप्शन स्ट्रेटेजीज की वीडियो बनाई है। और इस वाले चैनल पे मैं एक प्रॉपर सीरीज लाने वाला हूं जिसमें आप बिल्कुल जीरो से हंड्रेड परसेंट तक stock market सीखोगे कि एक प्रॉपर क्लास चलेगी, रोज की रोज क्लास होगी और आप रोज stock market सीख के मुझे होमवर्क करके बताओगे कि ये सिनेरियो हुआ है, इस हिसाब से हमने वर्किंग करी और ये मार्केट का गेन रहा, ये मार्केट का लॉस रहा, ऐसे हमने वर्किंग करी है। अपन एक प्रॉपर सीरीज पर बात करेंगे, अपन एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी पर बात करेंगे, अपन प्रॉपर ऑप्शन बाइंग की एक प्रॉपर सटीक रूल के साथ कैसे बाइंग करी जाती है उस पर बात करेंगे। आपको बस इस चैनल के साथ जुड़ जाना है और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, इस वीडियो को लाइक करना पड़ेगा और ये बताना पड़ेगा कमेंट में कि हाँ हमें समझ में आ रहा है, हमें मजा आ रहा है यार, वीडियो देखने में वास्तव में अब मजा आने लगा है। और ये मैं बता रहा हूँ ये सीरीज बहुत लंबी चलने वाली है, ये चैनल बहुत लंबा चलने वाला है। अगर आपने सही तरीके से सपोर्ट किया तो अपन सब मिलकर के एक बहुत बढ़िया लर्निंग करेंगे stock market पर। आप बस बिल्कुल जुड़ जाएं। और अगर आपने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं खुला है तो इस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। अब यहाँ से जो है dow theory का आपको एक की कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि हमें किस हिसाब से वर्किंग करनी है, क्या सोचते हैं, क्या dow theory होती है। ये dow theory को मैंने थोड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट में बताया है, बिल्कुल भी बोर करने का प्रयास नहीं किया है कि यार dow theory में चार्ल्स डाउ था, उसने ऐसा किया था, उसने वैसा किया था, अपन ने ऐसी कुछ भी बात नहीं करी है। अब आप आगे आने वाली वीडियोस का वेट करें, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।